हरिओम दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम वास्तु विचार में। दर्शकों, वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर का मुख्य द्वार कैसा हो, मुख्य द्वार को सजाते समय, मुख्य द्वार का निर्माण करते समय आपको वास्तु के किन नियमों का पालन करना चाहिए जिससे सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश कर सके और आप दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की कर सकें। दर्शकों, सभी प्रकार के अगर आपने वास्तु के नियम अपना लिए अपने घर में तो यकीन मानना बड़े चमत्कारिक प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, आपके जीवन में बड़े सकारात्मक परिवर्तन होंगे। हर किसी की, हर किसी के लिए यह मुमकिन नहीं होता कि वह वास्तु के सारे नियम अपना ले, फिर भी जितने अधिक से अधिक हो सके हमें उनकी पालना करनी चाहिए। आज के वीडियो में मुख्य द्वार से संबंधित कुछ आपको टिप्स दिए जाएँगे जिनको अपनाकर आप सुख समृद्धि का रास्ता खोल सकते हैं, दिन दुगनी रात चौगुनी आप तरक्की कर सकते हैं। जिन भी दर्शकों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तुरंत ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि घर बैठे ज्ञानवर्धक अगर आपने जानकारी प्राप्त करनी है तो आपके लिए यह चैनल काफी महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। यहाँ आपको रोजाना कुछ ना कुछ ऐसी जानकारी दी जाती है जिससे आप अपने जीवन को सही दिशा भी दे सकते हैं और सकारात्मकता की तरफ लेकर भी जा सकते हैं। दर्शकों, प्रोग्राम पसंद आता है तो अपनों के साथ और जिन लोगों की आप तरक्की चाहते हैं, जिन लोगों की आप खुशियाँ चाहते हैं, उनके साथ शेयर भी जरूर किया करें। इससे आपका भी कल्याण होगा, उनका भी कल्याण होगा, हमें भी मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए और अधिक अच्छी से अच्छी जानकारी लाने का प्रयास करते हैं। दर्शकों, वास्तु से संबंधित यदि आपको किसी प्रकार की जानकारी की आवश्यकता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आने वाले वीडियोस में उसकी चर्चा की जाएगी और आपके प्रश्न का जवाब देने का प्रयास किया जाएगा। चलिए कार्यक्रम को शुरू करते हैं और बात करते हैं घर के मुख्य दरवाजे से संबंधित कुछ नियम। सबसे पहला नियम तो आपने यह रखना है, जो आपके घर का मुख्य द्वार हो यानी कि मेन गेट, वह सभी अन्य दरवाजों से बड़ा होना चाहिए। जितने भी घर के अंदर दरवाजे हैं उन सबसे बड़े साइज का, आकार के अंदर, लंबाई में, चौड़ाई में, मोटाई में बड़ा होना चाहिए, तभी तो वह लगेगा कि वह घर का मुख्य द्वार है। दूसरा, उस दरवाजे का निर्माण उत्तम किस्म की लकड़ी से करना चाहिए। आजकल लोहे के दरवाजे भी हम प्रयोग में लेकर आते हैं, स्टेनलेस स्टील के दरवाजे भी हम प्रयोग में लेकर आते हैं, उनका भी प्रयोग करते हैं तो आप अच्छी किस्म की जो उसमें धातु है वह लगी हो। कोशिश करना चाहिए कि उस पर काले रंग का प्रयोग ना करें। काले रंगों से, भूरे रंगों से बचना चाहिए, क्योंकि यह शनिदेव और राहुदेव से संबंधित रंग है। इनसे थोड़ा कोशिश करनी चाहिए, बचाव करना चाहिए। दूसरे और रंगों का प्रयोग करना चाहिए। आजकल पीयू पेंट काफी अच्छा चल रहा है। यदि आप एमएस में दरवाजा बनवा रहे हैं अपने घर का बड़ा, तो आप किसी भी रंग से उसको रंग सकते हैं। मेन गेट के बाहर, यानी कि मेन गेट जो है आपका, कोशिश करें अगर उसमें दहलीज बना सकें आप तो बहुत अच्छा रहेगा। पहले के समय में जो चौखटें होती थी, आजकल तो चौखट सिर्फ नाम की रह गई है, क्योंकि उसमें चार हिस्से उसके नहीं होते। तो दहलीज जरूर हो, ताकि किसी प्रकार की जो नकारात्मक ऊर्जा है, यदि कोई घर में प्रवेश करती है तो पहले वहीं पर रुक जाए। कोशिश यही करनी चाहिए। मेन गेट पर प्रकाश की व्यवस्था होनी चाहिए। दिन के समय हमने पिछले वीडियोस में भी आपको बताया था कि सूर्यदेव का प्रकाश होता है, लेकिन रात्रि के समय क्या? रात्रि के समय वहां पर आप कोई बल्ब लगा सकते हैं और वहां पर उसे प्रकाशित कर सकते हैं। मेन गेट के साथ आप अपनी नेम प्लेट भी लगाएं, जिससे फेंगशुई की एक मान्यता है कि यदि आपका नेम प्लेट लगी हुई है आपके घर के बाहर, तो आपको अपॉर्चुनिटीज ढूंढ लेती हैं, आप तक वे जल्दी पहुंचती हैं। अगर अपने भाग्य को आपने चमकाना है तो घर के बाहर नेम प्लेट जरूर लगाएं और रात्रि में उस पर भी प्रकाश होना चाहिए, जिससे आपका यश मान सम्मान बढ़ने का भी योग बनेगा। घर के मुख्य द्वार के बाहर दोनों तरफ शुभ मांगलिक चिन्हों का प्रयोग करना हमेशा से शुभ रहता है। शुभ, लाभ, स्वास्तिक, मीन और भी जो आकृतियां आपकी परंपरा के अनुसार, जो कि आपकी जो जिस सोसाइटी में आप रहते हैं, काफी जगह छोटी कन्याओं के हाथ भी लगाए जाते हैं, तो जो मतलब हाथों का जो हथेलियों का छापा दिया जाता है वो भी आप कर सकते हैं। स्वास्तिक और मांगलिक चिन्ह आप सिंदूर से बना सकते हैं। हल्दी से, हल्दी को घोलकर, सिंदूर को घोलकर आप किसी भी रंग से स्वास्तिक चिन्ह, मंगल चिन्ह बना सकते हैं। इससे भी सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश करती है।
मेन गेट कभी भी जर्जर हालत में नहीं होना चाहिए। कई बार जंग लग जाता है यदि आपने लोहे का बनवाया हुआ है। उसके कुंडे या फिर जो भी जब हम बंद करते हैं, खोलते हैं, उसमें किसी प्रकार की कर्कश ध्वनि उत्पन्न नहीं होनी चाहिए। वह स्मूथली बंद होना चाहिए, स्मूथली खुलना चाहिए, यानी कि इजीली आप उसे आराम से खोल सके और उसे बंद कर सके। ये नहीं ज़ोर ज़बरदस्ती करनी पड़ती है। जिन दरवाजों के साथ, जिन घरों के मुख्य दरवाजों के साथ इस प्रकार की ज़ोर ज़बरदस्ती करनी पड़ती है, वहाँ कहीं ना कहीं नकारात्मक ऊर्जाएँ ये समझ लेना कि घेरे रखती हैं उस एरिया को, उस क्षेत्र को। तरक्की होने में बाधा आती है, व्यर्थ की भाग दौड़ संघर्ष ज़्यादा करना पड़ता है। ऐसे घर में निवास करने वाले जो भी व्यक्ति हैं उन्हें तो वहाँ समय पर आप ग्रीजिंग करें, ऑयलिंग करें, किसी प्रकार की ध्वनि ना आए और इजीली वह मूवमेंट में हो, खुले बंद हो। इतने भी मूवमेंट में नहीं हो कि आप एक हाथ लगाए तो फटाफट से वो इधर से उधर भागते रहे, वह भी शुभ नहीं होता। जो भी हो नॉर्मल गति के साथ चलने चाहिए। मेन गेट पर जब भी कोई शुभ तिथि आती है, जब भी कोई पर्व आता है, तो मेन गेट पर वंदनवान का प्रयोग करना चाहिए। डेकोरेशन के लिए हम लगाते हैं। कोशिश करें प्लास्टिक के जो आर्टिफिशियल फ्लावर्स होते हैं उनकी बजाय आप यदि आम के पत्तों का तोरण बनाकर लगाते हैं, यदि पीपल के पत्तों का भी तोरण बनाकर लगाते हैं, अशोक के पत्तों का तोरण बनाकर लगाते हैं, तो सकारात्मक ऊर्जा बहुत जल्दी प्रवेश करती है ऐसे घरों में। तो आपको ऐसे जो तोरण हैं, जो शुभ हैं, जो मांगलिक हैं, उनका ही प्रयोग करना चाहिए। तभी आपको ऐसा लगेगा कि सकारात्मक ऊर्जा आपके घर में प्रवेश कर रही है। साथ ही साथ दर्शकों, मेन गेट से संबंधित काफी लोग मेन गेट के ठीक ऊपर देवी देवताओं की चित्र लगाते हैं, तस्वीर लगाते हैं। तो कोशिश करें दिशा के अनुरूप ही आप यदि लगाते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। कई बार हम टाइल्स वगैरह लगाते हैं तो जो टाइल्स हैं वह उच्च कोटि की होनी चाहिए। और अगर आप गणेश जी की प्रतिमा लगाते हैं अपने घर के मेन गेट के ऊपर, तो ऐसी प्रतिमा लगाएँ जिसमें दोनों तरफ से गणपति हों। घर के बाहर भी उनकी दृष्टि है और घर के अंदर भी उनकी दृष्टि है। अकेले बाहर की तरफ दृष्टि रखने वाले गणपति जी को नहीं लगाना चाहिए। यदि आपकी दक्षिण की दिशा है और आपका मेन गेट दक्षिण दिशा में आ रहा है, तो आप पंचमुखी हनुमान जी की तस्वीर अपने मेन गेट के ऊपर लगाते हैं तो सभी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जाओं से मुक्ति मिलती है।
और भी आप जिस किसी धर्म को मानते हैं, अपने धर्म के अनुरूप जिनकी आप पूजा उपासना या जिनको आप पूजते हैं, उनकी तस्वीर लगाई जा सकती है। जिसको कोशिश करनी है आपने एक चीज और भी कि जो मेन गेट है, मेन गेट पर कभी भी जो आपके वंदनवार, जो आपके तोरण सूख जाते हैं, वो सूखे हुए पत्ते नहीं रखने हैं। उनको झट से जब आपको लगे कि अब वो सूख गए हैं तो आपको वह सारे के सारे पत्ते वहां से तोरण हटाकर उसे जल प्रवाहित कर देना चाहिए और नया वंदनवार, नया तोरण लगाना चाहिए। इससे आपको जबरदस्त सफलता देखने को मिलेगी, एक पॉजिटिव वाइब्रेशन आपको देखने को मिलेगी। ये थे दर्शकों कुछ मेन गेट से संबंधित कुछ वास्तु के टिप्स। यदि आपका कोई प्रश्न तो आप कमेंट कर सकते हैं, आने वाले वीडियोस में उसकी चर्चा की जाएगी। फिर मिलेंगे कल इसी समय वास्तु के प्रोग्राम के साथ। तब तक बने रहें आप हमारे चैनल के साथ। हरिओम हरिओम हरिओम।